समझिए आप, वैद्युत अपघट्य पदार्थ या Electrolyte ऐसे पदार्थों को कहते हैं जिनको जल में या अन्य आयनीकारक विलायक में घोलने पर वे आयनों में वियोजित हो जाते हैं, वे पदार्थ कहलाते हैं वैद्युत अपघट्य पदार्थ या Electrolyte. जितने भी एसिड होते हैं, जितने भी बेस हैं और इनसे बने हुए लवण हैं, ये सब के सब Electrolyte होते हैं। जैसे K C L, N A C L, K two S O four, N A two S O four, B A C L two आदि जितने भी लवण हैं, जितने भी एसिड हैं, जैसे H C L, H N O three, H two S O four, C H three, C double O H, जैसे N A O H, K O H, calcium hydroxide, ये सब बेस, एसिड और इनसे बने हुए जो लवण होते हैं, ये सब के सब वैद्युत अपघट्य पदार्थ या Electrolyte कहलाते हैं। ये है वैद्युत अनअपघट्य या Non electrolyte पदार्थ, उनको कहते हैं जिनको जल में या अन्य आयनीकारक विलायक में घोलने पर वे आयनों में वियोजित नहीं होते हैं, वे कहलाते हैं Non electrolyte या वैद्युत अनअपघट्य पदार्थ। जैसे सुक्रोज है C twelve H twenty two O eleven sucrose, जैसे glucose C six H twelve O six, glucose और फ्रक्टोज दोनों का अणुसूत्र यही है। जैसे यूरिया है N S two C O N S two. ये ऐसे पदार्थ हैं कि इनको किसी भी आयनीकारक विलायक या जल में घोलने पर ये आयनों में नहीं टूटते हैं, इसलिए क्या कहलाते हैं? वैद्युत अनअपघट्य पदार्थ। एक घटना है आयनन या आयोनाइजेशन। आयोनाइजेशन जब किसी वैद्युत अपघट्य पदार्थ को जल में या अन्य आयनिक कारक विलायक में घोलते हैं और वह दो प्रकार के आवेशित कणों में या आयनों में वियोजित हो जाती है, तो ये जो आवेशित कण होते हैं ये आयन कहलाते हैं और आयनों में टूटने की ये जो घटना है ये आयनन कहलाती है। जैसे मान लीजिए कोई भी पदार्थ है ए बी, ए बी पदार्थ को हम अगर जल में घोलें और वो इस तरीके से धनायन और ऋण आयन में वियोजित हो जाता है तो ये कहलाते हैं आयन।
और ये जो आयनों में टूटने की घटना है ये कहलाती है आयनन या आयोनाइजेशन। इनमें से ऊपर से किसी भी पदार्थ को हम जल में डालते हैं तो वो इस तरीके से दो प्रकार के आवेशित कणों में टूट जाता है और ये आवेशित कण क्या कहलाते हैं? आयन। जो धनावेशित कण है वो धनायन कहलाता है, जो ऋणावेशित कण है वो ऋणायन कहलाता है। और ये जो घटना है या फिनोमिना है ये कहलाती है आयनन। एक बार फिर ध्यान से समझेंगे आयनन क्या चीज़ है। जब किसी वैद्युत अपघट्य पदार्थ यानी Electrolyte पदार्थ को हम जल में या अन्य आयनीकारक विलायक में घोलते हैं और वह दो प्रकार के आवेशित कणों में वियोजित हो जाता है या टूट जाता है तो वे आवेशित कण आयन कहलाते हैं और ये घटना आयनन कहलाती है। इनमें से किसी भी पदार्थ को ऊपर जो Electrolyte हैं हम यदि जल में घोलेंगे तो वो इसी तरीके से वियोजित हो जाते हैं। आपको मालूम भी है, जैसे NaCl है, यदि हम इसको जल में घोलते हैं तो ये सोडियम आयन और क्लोराइड आयन में टूट जाता है। मान लीजिए सोडियम सल्फेट है तो Na2SO4, इसको हम जल में घोलते हैं तो ये sodium ion plus sulphate ion में इस तरीके से वियोजित हो जाता है। तो ये घटना कहलाती है आयनन। अब आप समझिए आयनन सिद्धांत या वैद्युत अपघटनी वियोजन का सिद्धांत। ये सिद्धांत स्वीडन के वैज्ञानिक आर्हेनियस ने सन अठारह सौ चौरासी में प्रस्तुत किया था। इसके सात पॉइंट हैं मुख्य मुख्य, उनको आप समझेंगे क्या है मुख्य मुख्य पॉइंट। उन्होंने पहले पॉइंट में बताया था कि जब हम किसी वैद्युत अपघट्य पदार्थ को जल या अन्य आयनीकारक विलायक में घोलते हैं तो वो दो प्रकार के आवेशित कणों में टूट जाता है। ये जो इस तरीके से ये जो आवेशित कण हैं ये आयन कहलाते हैं और ये घटना आयनन कहलाती है। किस तरीके से, मान लीजिए ये है ए बी पदार्थ और ये ए बी पदार्थ इस तरीके से A ion plus B ion में वियोजित होता है तो ये कहलाते हैं आयन और ये घटना कहलाती है, प्रक्रम कहलाता है आयनन। दूसरे पॉइंट में वो बताता है कि जो धन आवेशित आयन हैं, धन आवेशित कण हैं, वो धनायन कहलाते हैं और जो ऋण आवेशित कण हैं वो ऋणायन कहलाते हैं। विलयन में इसको हम ऐसे कर सकते हैं, मान लो ए बी किस तरीके से आयनित हुआ, ए आयन में और बी आयन में।
ये धन आवेशित कण हैं तो इनको कहते हैं धन आयन, और जो ऋणावेशित कण हैं उनको कहते हैं ऋण आयन। इस तरीके से विलयन में इनकी आवेश की जो मात्रा है वो बिल्कुल बराबर होती है, और यही कारण है, बराबर होने के कारण आप जानते हैं कि धन आयन ऋण आयन को आकर्षित करेगा और फिर वो न्यूट्रल हो जाएगा अनायनित अणु में। तो तीसरे पॉइंट में ये कहा गया है कि एक प्रकार के आयन यानी धन आयन दूसरे प्रकार के आयनों को यानी ऋणायनों को, या हम ये कहते हैं कि ऋणायन धनायनों को और धनायन ऋणायनों को एक दूसरे की तरफ क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं, और आकर्षित करके क्या करते हैं, अनायनित अणुओं में परिवर्तित हो जाते हैं। इस तरीके से इनमें साम्य अवस्था होती है। साम्य अवस्था का मतलब है कि ये जो अनायनित पदार्थ है, वैद्युत अपघट्य पदार्थ है, ये आयनों में टूटता रहता है और आयन आपस में मिलकर अनायनित अणु बनाते रहते हैं। तो इनकी जो वेलोसिटी है दोनों तरफ की, ये बिल्कुल बराबर होती है। और इसमें जो आयनों का अनुपात है A ion into B ion upon A B ion, A B ये आयन नहीं है, अनायनित अणु है, ये बराबर, इनका जो अनुपात है ये सदैव स्थिर होता है और इसको कहते हैं आयनन स्थिरांक या आयोनाइजेशन कांस्टेंट। क्लियर हो गया यहां तक। चौथा पॉइंट है कि जब किसी वैद्युत अपघट्य विलयन में वैद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो ये जो आयन है ये विपरीत आवेशित इलेक्ट्रोड की तरफ गमन करते हैं, माइग्रेशन करते हैं। मान लीजिए ए बी वैद्युत अपघट्य पदार्थ घोलकर विलयन बना लिया और उसमें हमने वैद्युत धारा प्रवाहित की, तो वैद्युत धारा प्रवाहित करने पर धन आयन कहाँ जाएगा, ऋण इलेक्ट्रोड पर अर्थात कैथोड पर, और ऋणायन कहाँ जाएगा, धन इलेक्ट्रोड, उससे विपरीत आवेशित यानी एनोड पर। वहां जाकर क्या करेंगे, अपना आवेश खो देते हैं, उदासीन हो जाते हैं और अनायनित अणु में परिवर्तित हो जाते हैं। तो इस तरीके से नेक्स्ट पॉइंट पांचवें में है कि किसी वैद्युत अपघट्य विलयन की वैद्युत चालकता दो बातों पर निर्भर करती है। एक तो आयनों की संख्या पर, आयनों की संख्या जितनी ज्यादा होगी वैद्युत अपघट्य विलयन की वैद्युत चालकता भी उतनी ही अधिक होती है। और दूसरा है इनके ऊपर उपस्थित आवेश की मात्रा पर, ये आवेश की मात्रा जितनी अधिक होगी विलयन की वैद्युत चालकता भी उतनी ही अधिक होती है। आप जानते होंगे कि अगर हम शुद्ध जल जो होता है उसमें कोई बिजली का तार प्रवाहित करें, धारा प्रवाहित करें, तो उसमें वैद्युत धारा बहुत कम बहती है।
लेकिन अगर उसमें एक चम्मच या उससे भी कम नमक डाल दें तो उसमें वैद्युत धारा बहुत तेजी से पास होने लगती है। कारण क्या है कि ये जो आयन है ये उस धारा प्रवाह के लिए रेस्पॉन्सिबल है, समझ रहे हैं? तो किसी वैद्युत अपघट्य की वैद्युत चालकता किस बात पर निर्भर करती है? दो बातों पर, एक तो आयनों की संख्या पर और दूसरे इन आयनों के ऊपर उपस्थित आवेश की मात्रा पर। जितने ज्यादा ये होते हैं उस वैद्युत अपघट्य विलयन की वैद्युत चालकता उतनी ही अधिक होती है। छठा पॉइंट ये कह रहा है कि <clears throat> किसी वैद्युत अपघट्य विलयन में जितना वैद्युत अपघट्य पदार्थ घुला हुआ है, डाला हुआ है, वो सब का सब आयनित नहीं होता, बल्कि आयनों के रूप में जो पदार्थ वहां मौजूद होता है वो आयनन की मात्रा या वियोजन की मात्रा कहलाता है। और उसको किससे प्रकट करते हैं? या तो ए से प्रकट करते हैं या अल्फा से प्रकट करते हैं। आयनों के रूप में पदार्थ की जितनी मात्रा उपस्थित होती है वो कहलाती है आयनन या वियोजन की मात्रा। इस पॉइंट को फिर ध्यान से सुनेंगे। वो ये बताता है कि जितना हमने विलयन में वैद्युत अपघट्य पदार्थ डाला है वो सबका सब आयनित या वियोजित नहीं होता है, सबका सब आयनित या वियोजित नहीं होता है। केवल जो आयनों के रूप में उपस्थित होता है विलयन में वो ही उसकी आयनन की मात्रा या वियोजन की मात्रा कहलाता है। और उसको किससे प्रकट करते हैं? ए या अल्फा से। और आयनन या वियोजन की मात्रा क्या होती है? आयनों के रूप में, आयनों के रूप में उपस्थित, उपस्थित अणुओं की संख्या और विलयन में उपस्थित, उपस्थित कुल अणुओं की संख्या, इस तरीके से। नेक्स्ट और लास्ट सातवां पॉइंट है कि आयन वाष्प दाब, परासरण, परासरण दाब, क्वथनांक उन्नयन, हिमांक अवनमन आदि उत्पन्न करते हैं। ये सब की सब कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी होती हैं और कॉलिगेटिव या हिंदी में कहते हैं अणुसंख्य गुणधर्म, वो होते हैं जो विलयन के एक निश्चित आयतन में उपस्थित अणुओं की संख्या पर निर्भर करते हैं। यदि ये ज़्यादा होते हैं तो वो पदार्थ का गुण भी ज़्यादा होता है। यदि अणुओं की संख्या, आयनों की संख्या या आयन इकाइयों की संख्या या उनके जो अवयवी कण हैं उनकी संख्या कम होती है तो विलयन के ये गुण भी कम होते हैं। तो एक बार ध्यान से सुनेंगे कि आयन, परासरण, परासरण दाब, वाष्प दाब, क्वथनांक उन्नयन, हिमांक अवनमन आदि उत्पन्न करते हैं। और एक वैद्युत अनअपघट्य की पदार्थ की तुलना में ऐसे पदार्थ का जो एक अणु से दो आयन उत्पन्न कर रहा है, उसका प्रभाव दो गुना होता है। मेरा कहने का तात्पर्य है कि जैसे ये है वैद्युत अपघट्य पदार्थ, ये एक अणु से क्या उत्पन्न कर रहा है? दो आयन। तो इसका प्रभाव वैद्युत अनअपघट्य पदार्थ की तुलना में दो गुना होगा। क्यों? क्योंकि ये एक अणु दो आयन उत्पन्न कर रहा है घुलकर, तो इसका प्रभाव वैद्युत अनअपघट्य की तुलना में, Non electrolyte की तुलना में दो गुना होगा। और यदि मान लीजिए ये है जैसे H two S is equal to two H ion plus sulphide ion, आप इसको देख रहे हैं गौर से, एक अणु कितने आयन उत्पन्न कर रहा है? तीन, दो हाइड्रोजन आयन एक सल्फाइड आयन। तो इसका जो प्रभाव होगा वो वैद्युत अनअपघट्य की तुलना में तीन गुना होगा, क्योंकि इसका एक अणु तीन आयन उत्पन्न कर रहा है। तो ये हैं इसके मुख्य सात पॉइंट आर्हेनियस के सिद्धांत के।